हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर और आज मैं एक्सप्लेन करूंगा 2018 में आई एक और हाइस्ट मूवी Ocean's 8 को। ये मूवी Ocean Trilogy की एक स्पिन ऑफ है। इस मूवी का Ocean Trilogy से कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन इस मूवी की main character Debbie Ocean Danny Ocean की बहन है। इसके अलावा कुछ और भी चीजें हैं जिससे ये मूवी Ocean Trilogy से कनेक्ट होती है। अगर आपने Ocean Trilogy की तीनों मूवीज नहीं देखी तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दिया है। So without wasting much time चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत में हम डेबी ओशन को जेल में देखते हैं। पेरोल के लिए उसका इंटरव्यू चल रहा था। यहाँ उसके भाई डैनी ओशन का भी जिक्र होता है, लेकिन डेब कहती है वो अपने भाई की तरह नहीं है। वो रोते हुए कहती है वो नौकरी करेगी, दोस्त बनाएगी और एक आसान सी जिंदगी जिएगी। बस वो एक गलत आदमी के चक्कर में पड़ गई थी। उसकी पेरोल मंजूर हो जाती है। वो पिछले पांच साल से जेल में बंद थी। वहाँ की एक गार्ड उसके स्पीच की तारीफ करती है। तब डेब बोलती है उसके पास प्रैक्टिस करने के लिए पांच साल थे, उसके पास सिर्फ पैंतालीस डॉलर थे, वो कहीं निकल जाती है। फिर डेब वहां से एक स्टोर में जाती है और वहां से कुछ चीजें उठाकर उनके प्राइस टैग निकाल लेती है। फिर उन्हें काउंटर पर ले जाकर कहती है उसने ये सामान पिछले हफ्ते खरीदा था जिसे अब उसे वापस करना है। कैशियर उससे सामान की रिसिप्ट मांगती है। डेब कहती है उसके पास रिसिप्ट नहीं है, लेकिन सभी सामान अनओपन एंड ब्रांड न्यू है। कैशियर उसे मैनेजर से बात करने कहती है, लेकिन डेब कहती है वो ये सामान रख लेगी और उससे एक बैग भी मांगती है। और कुछ देर बाद उसके हाथ में ऐसे ही बहुत सारे बैग थे। फिर वो एक होटल में जाती है जहां एक कपल अपना रूम समय से पहले ही खाली कर रहा था। डेब उनकी बातें सुन लेती है। फिर वो होटल में कॉल करके वही औरत बनकर बात करती है और कहती है उनकी फ्लाइट कैंसिल हो गई है और उन्हें उनका कमरा वापस चाहिए। होटल मान जाता है। साथ ही वो कमरा साफ करने के लिए क्लीनर को भिजवाने कहती है ताकि उसे की से दरवाजा खोलना ना पड़े। वो कमरे में जाकर क्लीनर को बाद में आने बोलकर भेज देती है। कुछ देर बाद हम डेब के हाथ में कोई प्लान देखते हैं। फिर हमें लू दिखाई जाती है जो एक बाइक देख रही थी क्योंकि उसका बाइक से वर्ल्ड टूर पर जाने का सपना है। वो अपने घर में एक छोटा सा क्लब चलाती है। वो वोडका की बोतल में तीन इंच पानी भरवाती है क्योंकि नशे में होने के बाद लोग कुछ भी पी लेते हैं। फिर उसे डेब का मैसेज आता है। अगले दिन डेब डैनी के कब्र पर खड़ी थी, मतलब डैनी मर चुका है। वहाँ रूबेन भी आया था। रूबेन तो याद ही होगा ना आपको। रूबेन बताता है उन्होंने उसे डेब से बात करने भेजा है। किसने रूबेन नहीं बताता। वो आगे कहता है वो नहीं चाहता कि डेब ये करे। डेब ने अपना प्लान किसी को भेजा था जो उसे काफी पसंद आया, लेकिन उसे डर है वो पकड़ी जाएगी। लेकिन डेब को अपने प्लान पर पूरा कॉन्फिडेंट है। यहाँ हमें बताया नहीं गया डेब और रूबेन किसकी बात कर रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है वो डैनी की बात कर रहे थे। हो सकता है उसने खुद की मौत का नाटक किया हो ताकि वो आराम से जी सके। खैर बेन रूबेन की बात नहीं मानती और वहां से बाहर आ जाती है। बाहर उसे लू लेने आई थी। वो बहुत अच्छे दोस्त और पार्टनर है।
डेब उसके लिए गिफ्ट लेकर आई थी, जो जाहिर सी बात है चुराया हुआ है। यहाँ लू बिना सुने ही डेब का साथ देने तैयार थी। डेब बताती है उन्हें एक बेशकीमती हार चुराना है जो 50 फीट अंडरग्राउंड एक वॉल्ट में बंद है। लू पूछती है वो वॉल्ट तक पहुंचेंगे कैसे, लेकिन डेब कहती है वो हार खुद उनके पास आएगा। फिर लू उसे अपने घर में लेकर आती है और उसे रहने के लिए एक कमरा भी देती है। फिर डेब वहां से किसी क्लाउड नाम के आदमी की आर्ट गैलरी में जाती है। वो अंदर एक लड़की के सामने लंबी लंबी फेंक रहा था, तभी उसे डेब दिखाई देती है। वो तुरंत उसके पास जाकर बात करने की कोशिश करता है। डेब उसके गले पर टूथब्रश से बनाया हुआ चाकू रखती है जो उसने जेल में बनाया होगा, लेकिन डेब बस उसके शर्ट की एक बटन काट लेती है और वहां से चली जाती है। क्लाउड उसका एक्स बॉयफ्रेंड है। अगले दिन डेब और लू एक म्यूजियम के सामने आते हैं। फिर हमें वो म्यूजियम दिखाया जाता है जहां बहुत सारी पेंटिंग्स थी और हर जगह कैमरेज और गार्ड्स खड़े थे। लू उससे पूछती है वो म्यूजियम में क्या चुराएंगे। डेब बताती है वो म्यूजियम में आने वाली एक चीज चुराने वाले हैं। वो पूछती है वो ये क्यों कर रही है। डेब कहती है क्योंकि वो इसी में अच्छी है। लू को लगता है इस चोरी के लिए उन्हें 20 लोग और हाफ मिलियन डॉलर लगेंगे, लेकिन डेब बताती है उन्हें बस 7 लोग और बीस हजार डॉलर की जरूरत है। अब लू को भी जिंदगी भर वोडका की बोतल में पानी नहीं भरना था, इसीलिए वो भी मान जाती है। फिर हमें एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई जाती है जहां पता चलता है उस म्यूजियम में एक बहुत बड़ी पार्टी होने वाली है जहां डेफनी नाम की एक्ट्रेस होस्ट होगी। यह एक रिपोर्टर उससे पूछती है वो पार्टी में क्या पहनने वाली है, लेकिन फिलहाल उसने डिसाइड नहीं किया था। तब उन्हें पता चलता है डेफनी ने अभी तक अपना डिजाइनर सेलेक्ट नहीं किया। फिर दोनों भी एक डिजाइनर को ढूंढते हैं। लू उसे रोज नाम की एक डिजाइनर के बारे में बताती है जो नाइंटीज में काफी फेमस थी, लेकिन अब उस पर पांच मिलियन डॉलर का कर्ज है। फिर हम रोज का एक शो देखते हैं, लेकिन कोई भी उसके डिजाइन को पसंद नहीं कर रहा था। उसका शो फ्लॉप जाता है। शो के फ्लॉप होने से रोज के बचे कुचे पैसे भी खत्म हो चुके थे। फिर दोनों भी उससे मिलने आते हैं। वो कहते हैं वो उसके फैन है। वो बताती है अब उसका घर भी नीलाम हो सकता है, उसका पासपोर्ट भी जब्त हो चुका है और वो बहुत जल्द गरीब हो जाएगी। लेकिन वो बोलते हैं वो फिर से सब कुछ वापस पा सकती है, बस उसे डेफनी के लिए ड्रेस बनानी है। रोज को पहले तो यकीन ही नहीं होता, वो उन्हें रिपोर्टर समझती है। फिर लू उसे बताती है टूसिएंट नाम का एक हार है जो किसी रॉयल लेडी का था, जिसे उसने 1935 में कार्टर नाम की कंपनी से खरीदा था। मरने से पहले उसने हार वापस कार्टियर को दे दिया था। उसके मरने के बाद वो हार एक सिक्योर वॉल्ट में रखा है और उसे अभी तक बाहर नहीं निकाला गया। वो बताते हैं इस बार म्यूजियम में जो पार्टी होने वाली है उस पार्टी का थीम यूरोपियन रॉयल्टी है, जहां क्राउन ज्वेलरी भी दिखाई जाने वाली है। अब डेफनी पार्टी की होस्ट है तो उसे कार्टियर को डेफनी के बिहाफ पर उस हार को निकालने के लिए मनाना है। रोज मान जाती है। फिर हमें अनीता नाम की एक इंडियन लड़की दिखाई जाती है जो एक ज्वेलरी शॉप में काम करती है। उससे डेब मिलने आई थी। वो उससे पूछती है वो पहले से कट डायमंड से ज्वेलरी कितने जल्दी बना सकती है। पहले तो वो पाँच छह घंटे बोलती है, लेकिन डेब के बोलने पर जल्दी करने तैयार हो जाती है। जब वो घर पर आती है लू किसी के साथ बैठी थी। लू बताती है वो एक हैकर है, उसने एक शॉप के सिक्योरिटी कैमरा हैक भी कर लिए थे। डेब उससे नाम पूछती है, वो बताती है नाइन बॉल।
डेब उसका असली नाम पूछती है, वो कहती है एट बॉल। डेब को वो कुछ खास पसंद नहीं आती, लेकिन लू बताती है वो सबसे बढ़िया हैकर्स में से एक है। जब डेब उससे बात करने जाती है, नाइन बॉल ने उस एरिया के लाइट्स भी हैक कर लिए थे, जिसे देखकर वो नाइन बॉल को भी ग्रुप में शामिल कर लेते हैं। फिर दोनों रोज को किसी से मिलने लेकर आए थे, जिससे डेफनी जलती है। वो उसे बताते हैं उस लड़की से बात करते समय वो उसका राइट हैंड पकड़कर उसकी तारीफ करे। कुछ देर बाद वहाँ वो लड़की आती है, रोज उसका हाथ पकड़कर उसकी तारीफ करने लगती है। तब लू उन दोनों की फोटो खींच लेती है। अगले दिन उनकी फोटोज न्यूज में छपी थी। दरअसल वो लड़की डेफनी की कजन थी और जब उसे पता चलता है उसकी बहन रोज को ड्रेस डिजाइन करने हायर करने वाली है, तब जलन में डेफनी रोज से मीटिंग फिक्स करवाती है। अगले सीन में रोज एक रेस्टोरेंट में बैठी थी क्योंकि डेफनी उससे मिलने आने वाली है। लू और डेब ने उसे पहले ही बता दिया था उसे डेफनी को इग्नोर करना है। डेफनी रोज से मिलने आती है। बात करते समय रोज उसे देख नहीं रही थी। डेफनी बातें करने लगती है, तब बाहर से डेब और लू उसे देख रहे थे। उसके फिर से देखने पर दोनों बबल उड़ा रहे थे। अपने आप को इग्नोर होता देख डेफनी रोज को तुरंत ही हायर कर लेती है। फिर दोनों एक स्ट्रीट परफॉर्मर कॉन्स्टेंस को देखते हैं। वो कार्ड का गेम खेल रही थी। वो सामने वाले को हरा देती है, साथ ही उससे हाथ मिलाते समय उसकी घड़ी भी चुरा लेती है। फिर दोनों उसे बताते हैं उसे बस एक नेकलेस चुराना है। ये सुनते ही कॉन्स्टेंस मान जाती है। उसके जाने से पहले डेब उससे अपनी और लो की घड़ी वापस मांगती है क्योंकि उसने उनकी घड़ी भी चुरा ली थी। उन्हें एक और मेंबर की जरूरत थी। लू किसी आदमी को लेने कहती है, लेकिन डेब कहती है आदमियों के ऊपर ज्यादा शक किया जाता है लेकिन औरतों पर नहीं। फिर वो किसी टेमी का जिक्र करते हैं। फिर हम टेमी को देखते हैं जो चोरी से रिटायर हो चुकी है और अभी अपने दो बच्चों और हस्बैंड के साथ रह रही है। तभी उसे डेब का कॉल आता है क्योंकि वो उसके गैराज में थी। यहाँ हमें पता चलता है टेमी अभी तक रिटायर नहीं हुई क्योंकि उसके गैराज में अभी भी बहुत सारा चोरी का सामान था। टेमी पहले काम करने से मना करती है क्योंकि अब वो चोरी नहीं करेगी, लेकिन जब डेब उसे मिलने वाली अमाउंट बताती है वो तुरंत ही मान जाती है। अगले दिन पूरी टीम लू के घर पर मिलते हैं जहां उस म्यूजियम का मॉडल भी रखा हुआ था। डेब उन्हें बताती है ये चोरी करने के बाद उनमें से हर एक के हिस्से में 16 मिलियन डॉलर आएंगे। चोरी उन्हें पांच हफ्तों में करनी है क्योंकि उस म्यूजियम में एक पार्टी होने वाली है जहां कॉस्ट्यूम और ज्वेलरी एग्जीबिशन भी होगा। लेकिन वो एग्जीबिशन को नहीं लूटने वाले, वो लोग ट्यूसियंट नाम का एक नेकलेस चोरी करने वाले हैं जो उस पार्टी की होस्ट डेफनी पहनकर आने वाली है। रोज उसे कार्टियर वॉल्ट से निकलवाएगी, नाइन बॉल म्यूजियम का सिक्योरिटी सिस्टम हैक करेगी। डेब उन्हें अपने सारे काम निपटाकर कल यहाँ आने कहती है क्योंकि वो लोग इस सदी की सबसे बड़ी चोरी करने वाले हैं। अगले सीन में हम देखते हैं डेब बैंक में अपने अकाउंट को लेकर बात कर रही है क्योंकि उसे अकाउंट में और पैसे डिपॉजिट करने हैं। तभी वह कॉन्स्टेंस आकर उससे कहीं जाने के लिए मेट्रो कार्ड मांगती है। डेब के पास मेट्रो कार्ड नहीं था इसीलिए वो उसे पैसे देती है। कॉन्स्टेंस डैनी की फोटो देखकर कहती है उसका भाई बहुत हैंडसम है, क्या वो सच में मर चुका है? डेब कहती है नहीं, मतलब डैनी की मौत अभी भी एक सस्पेंस है। फिर टैमी एक मशीन मंगवाती है जो एक किस्म का थ्री डी प्रिंटर है जो जिक्रोनियम जैसी कांच की चीज पर प्रिंट करता है। साथ ही टैमी डेब को एक चश्मा देती है जो उस नेकलेस को स्कैन करेगा और एक बार स्कैनिंग पूरी हो गई तो ये प्रिंटर उस नेकलेस का रेप्लिका जिक्रोनियम से यहाँ बना देगा।
डेब को ये मशीन बहुत पसंद आती है। फिर रोज और अनीता कार्टियर में जाते हैं ताकि उन्हें डेफनी को नेकलेस पहनाने के लिए मना सके। पहले वो उन्हें बहुत सारी ज्वेलरी दिखाते हैं, लेकिन रोज को बस टू सेंट ही चाहिए था। तब वो उन्हें अपने बॉस के पास ले जाता है। उनका बॉस कहता है टू सेंट डेढ़ सौ मिलियन डॉलर का है, उसके साथ उन्हें सिक्योरिटी भेजनी पड़ती है, इसीलिए वो उन्हें नेकलेस देने से मना कर देता है। तब रोज उससे कहती है आजकल के लोग उनकी कंपनी का नाम ठीक से लेते तक नहीं, मतलब उनका नाम कम होता जा रहा है और वो नेकलेस कितने समय से जमीन के नीचे ही बंद है। वो सोचे दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी में अगर एक हॉलीवुड एक्ट्रेस उस नेकलेस को पहन कर आएगी तो उनका कितना नाम होगा। ये सोचकर वो मान जाता है। फिर वो दोनों को वॉल्ट में ले जाया जाता है क्योंकि रोज को डेफनी के लिए ड्रेस बनानी है, इसीलिए उसे नेकलेस को देखना था। उस डायमंड के नेकलेस को उनके सामने लाया जाता है। रोज तो पहले उसे देखती ही रह जाती है। फिर टेमी का दिया हुआ ग्लास पहनकर उसे देखती है, लेकिन ग्लास में सिग्नल ही नहीं आते। इससे रोज घबराने लगती है। अनीता देखती है ग्लास में सिग्नल नहीं आ रहा क्योंकि वो जमीन के बहुत नीचे थे। लोगों के घर पर भी सभी ये देख रहे थे, उन्हें समझ नहीं आता क्या करे। तभी अनीता कहती है रोज को नेकलेस नेचुरल सनलाइट में देखना है। फिर उस नेकलेस को ऊपर सनलाइट में लाया जाता है। रोज ग्लास पहनती है और स्कैनिंग शुरू होती है। रोज उसे बहुत अजीब तरह से देख रही है। मैनेजर परेशान होने लगता है कि रोज क्या कर रही है। अनीता कहती है वो इसी तरह देखती है। मैनेजर परेशान हो रहा था और आखिरकार स्कैनिंग कंप्लीट होती है। फिर वो लोग उस थ्री डी प्रिंटर और जिक्रोनियम से उस नेकलेस का रेप्लिका बनाते हैं जो दिखने में बिल्कुल असली नेकलेस जैसा था। अब रोज को ड्रेस बनानी थी। कॉन्स्टेंस अनीता को टिंडर चलाना सिखाती है। फिर हम उस म्यूजियम को देखते हैं जहां डेब थी। थोड़ी देर बाद टेमी भी वहां आती है। वो गार्ड से कुछ पूछने लगती है। तभी सामने उसे भीड़ नजर आती है। जब वो सामने जाकर देखता है वहां किसी ने एक पेंटिंग और लगा दी थी। अब उन म्यूजियम के स्टाफ और म्यूजियम में सिक्योरिटी प्रोवाइड कराने वाली कंपनी के बीच मीटिंग होती है। वहीं बाहर कॉन्स्टेंस बाहर निकल रहे क्लीनर स्टाफ का कार्ड चुराकर नाइन बॉल को दे देती है। वो अंदर आती है और मीटिंग के बीच में ही कचरा उठाती है और ट्रैश कैन में बग लगा देती है। फिर नाइन बॉल और डेब उनकी पूरी मीटिंग सुनते हैं। तब उन्हें पता लगता है वो अपना पूरा सिक्योरिटी सिस्टम ही अपडेट करके फिक्स करने वाले हैं। अब सिस्टम के अपडेट होने तक उन्हें उसमें कुछ चेंजेस करना होगा। लू बताती है म्यूजियम में जहां पार्टी होने वाली है वहां हर जगह कैमराज लगे हुए हैं, सिर्फ बाथरूम को छोड़कर, क्योंकि बाथरूम में कैमरा होना प्राइवेसी का वायलेशन है। लू बताती है चोरी होने के बाद बाथरूम से निकलने वाला हर इंसान सस्पेक्ट होगा। डेब कॉन्स्टेंस से पूछती है उसे बाथरूम के बाहर नेकलेस किसी और को देने में कितनी जगह लगेगी। कॉन्स्टेंस बताती है कम से कम नाइन फीट। फिर वो नाइन बॉल से पूछती है उसे बाथरूम के बाहर ब्लाइंड स्पॉट बनाने में कितना समय लगेगा। नाइन बॉल को ग्यारह से बारह दिन लगेंगे क्योंकि इसे धीरे धीरे करना होगा। फिर टेमी डेब को बताती है कार्टियर ने पार्टी के दिन जिन दो सिक्योरिटी गार्ड्स को हायर किया है वो दोनों असासिन्स है। इधर नाइन बॉल उस सिक्योरिटी कंपनी के एम्प्लॉयज की लिस्ट देखती है। उसमें विजुअल मैट्रिक्स डिजाइन डिपार्टमेंट का हेड एक पॉल नाम का आदमी था। नाइन बॉल उसका सोशल मीडिया चेक करती है जहां उसे पता चलता है वो एक डॉग लवर है। फिर वो एक डॉग लवर का टेम्पलेट बनाकर उस आदमी को सोशल मीडिया पर सेंड करती है।
एज ए डॉग लवर वो उस लिंक पर क्लिक कर देता है। उसके अंदर डॉग्स की फोटोज थी, लेकिन उसके क्लिक करने से नाइन बॉल ने उनका सिक्योरिटी सिस्टम हैक कर लिया था। उसके ऑफिस से जाने के बाद नाइन बॉल उसका कंप्यूटर ऑपरेट करती है। कुछ ही देर में उस म्यूजियम के सभी कैमरास का कंट्रोल उसके हाथ में था। वो बाथरूम के सामने के कैमरास को सेलेक्ट करने के बाद उन्हें मूव करना शुरू करती है। फिर टेमी वोग नाम की कंपनी में कोऑर्डिनेटर का इंटरव्यू देने जाती है। उस दिन पार्टी का सारा इंतजाम यही कंपनी देखने वाली है। टेमी जॉब के लिए ओवर क्वालिफाई थी, फिर भी जॉब एक्सेप्ट कर लेती है। ऑफिस में उसे टेबल अरेंजमेंट ड्राइंग दिखाई देती है। टेमी उसे ग्लास से स्कैन कर लेती है। फिर सब लोग उस अरेंजमेंट को देखते हैं। डेफनी के बगल वाली चेयर खाली थी, वहाँ फिलहाल किसी का भी नाम रिजर्व नहीं था, मतलब डेफनी का कोई डेट नहीं था। पार्टी के पहले एक डिनर होने वाला था जिसमें टेमी एक गेस्ट का नाम ऐड कर देती है। फिर हम उस डिनर को देखते हैं। वहाँ डेब का एक्स बॉयफ्रेंड क्लाउड आकर डेफनी के पास बैठता है और वो दोनों काफी देर तक बात करते हैं। मतलब अब डेफनी क्लाउड के साथ पार्टी में आएगी। फिर टेमी डेब से पूछती है उसने क्लाउड को ही क्यों चुना। पहले तो डेब कुछ नहीं बोलती, लेकिन टेमी के कहने पर वो बताती है वो दस साल पहले क्लाउड से मिली थी, दोनों साथ में काम करते थे। जब भी किसी बायर को कोई पेंटिंग पसंद आती, डेब दूसरी बायर बनकर पेंटिंग का प्राइस बढ़ा देती। साथ में काम करते करते दोनों करीब आ गए। एक दिन क्लाउड ने उसे बायर की जगह सेलर बनाकर उसके साथ एक पेंटिंग बेचने को कहा। डेब उस पर अंधा यकीन करती थी, इसीलिए उसने पेपर पर साइन कर दिए। फिर वो उस पेंटिंग की डील करने गए, लेकिन एनवलप देते ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया क्योंकि वो एक सेटअप था। उसने तो पुलिस के सामने एक शब्द तक नहीं कहा, लेकिन क्लाउड ने सारा इल्जाम उस पर ही डाल दिया क्योंकि वो पेंटिंग चोरी की थी और सभी पेपर्स पर उसके ही सिग्नेचर है। और इतना ही नहीं, क्लाउड ने उसके खिलाफ गवाही भी दी थी, जिससे उसे पांच साल की सजा हुई, लेकिन अब वो बदला लेने वाली है। इस तरफ लू डेफनी के बाजू वाली टेबल पर क्लाउड का नाम देखकर समझ जाती है ये डेब ने ही किया है। वो उससे बात करने जाती है। वो कहती है उसे एक बार में एक ही काम करना चाहिए, लेकिन उसने डेब को जेल भिजवाया था। लू को लगता है इससे प्लान फेल हो सकता है, लेकिन डेब उसे यकीन दिलाती है ऐसा कुछ नहीं होगा। अगले दिन डेब म्यूजियम जाकर उस बाथरूम के सामने खड़ी होती है। लू और नाइन बॉल उसे सीसीटीवी में देख रहे थे। उसने ब्लाइंड स्पॉट बना लिया था। डेब लेजर से चेक करती है, वो करीब बारह फीट का ब्लाइंड स्पॉट था। डेब नाइन बॉल की तारीफ करती है। वहीं दूसरी तरफ टेमी अपनी सीनियर को बताती है ये केटरिंग ठीक नहीं है, उनका खाना सेलिब्रिटीज को पसंद नहीं आएगा, इसीलिए वो दूसरे केटरर को सजेस्ट करती है जिन्हें वो पर्सनली जानती है। वही लू मार्केट से एक टॉय खरीदती है। एक दिन पहले डेफनी टीवी इंटरव्यू दे रही थी। म्यूजियम में बहुत सारे यूरोपियन स्कल्पचर थे जिनके सामने लेजर लगी है। मीडिया को पता चल गया था कल डेफनी टू सेंट पहनने वाली है। अगले दिन टू सेंट को वॉल्ट से निकाला जाता है और हाई सिक्योरिटी में डेफनी के पास लाया जाता है। डेफनी भी टू सेंट को देखती रह जाती है। फिर रोज टू सेंट डेफनी को पहनाती है, लेकिन टू सेंट उससे उतरता नहीं। तब वहाँ का गार्ड बताता है उसे खोलने के लिए एक स्पेशल मैग्नेट लगता है, मतलब वो लोग ही उसे खोल सकते हैं। ये देखकर रोज को शौक लगता है। वो गार्ड को एक बार और डेफनी को नेकलेस पहनाने कहती है और उसे अपने फोन से रिकॉर्ड कर लेती है।
सभी को वो वीडियो मिलता है। अब सब परेशान हो गए थे। तब नाइन बॉल अपनी बहन को कॉल करती है और कुछ ही देर बाद उसने उस मैग्नेट को समझ लिया था और उसे बना भी लिया था। वो सब अपने ईयर पीस चेक करते हैं। वो एक जगह रुकते हैं जहां नाइन बॉल की बहन आकर उन्हें मैग्नेट देती है। डेब पूछती है तुम्हारे पेरेंट्स क्या करते थे। फिर पार्टी के पहले सारे स्टाफ की मीटिंग होती है। अब इवेंट स्टार्ट होता है। डेफनी क्लाउड और रोज के साथ इवेंट में आती है। उसने टूसेंट भी पहन रखा था। सारे मीडिया वाले टूसेंट को ही देख रहे थे क्योंकि वो डेढ़ सौ मिलियन डॉलर का था। वहाँ बहुत सारे सेलिब्रिटीज भी आते हैं। बाहर एक फूड वैन में नाइन बॉल ने कैमरास पर नजर रखी थी। फिर डेब भी पार्टी में आती है। उसका नकली नाम पहले से गेस्ट लिस्ट में था। म्यूजियम के अंदर वो गार्ड्स भी डेफनी के पीछे ही थे। अंदर सभी पुतलों पर महंगे कपड़े और असली जेवरात थे। डेब हर जगह डेफनी के आसपास ही थी। फिर कुछ देर बाद डेफनी, क्लाउड और रोज डिनर करने जाते हैं। यहाँ हमें पता चलता है कॉन्स्टेंस भी वेटर के रूप में वही है। वही अंदर लोग कैटरर बनकर आ चुकी थी। अब उनका प्लान स्टार्ट होता है। सभी की डिश ले जाई जाती है, लेकिन लू डेफनी की डिश में कुछ मिला देती है। वो सूप डेफनी के सामने आता है। वो तुरंत ही उसे खाने लगती है। वो बताती है इस इवेंट की वजह से उसने तीन दिन से कुछ नहीं खाया। यह रोज का रिएक्शन बहुत फनी था। टैमी सबको बताती है डेफनी ने सूप पी लिया है। तब कॉन्स्टेंस बाथरूम में जाती है और एक एक करके सारे बाथरूम अंदर से लॉक कर देती है, बस एक टॉयलेट को छोड़कर। दूसरी तरफ थोड़ी देर बात करने के बाद डेफनी की हालत खराब होने लगती है। वो तुरंत बाथरूम की तरफ भागती है। डेब ने उसे देख लिया था। वो उससे पहले बाथरूम के सामने जाकर खड़ी हो जाती है। डेफनी तुरंत आकर बाथरूम में जाती है, लेकिन सभी टॉयलेट अंदर से बंद थे, बस एक खुला हुआ था। वही बाहर डेब गार्ड्स को अंदर जाने से रोक लेती है क्योंकि वो लेडीज बाथरूम था। अंदर डेफनी उल्टियां कर रही थी, तभी वह कॉन्स्टेंस आती है। वो उसे संभालने का नाटक करते हुए मैग्नेट के जरिए नेकलेस उतार लेती है। अब टेमी की बारी थी। वो एक वेटर से वहां रखी झूठी प्लेट्स ले जाने कहती है। वो उस बाथरूम के सामने से गुजरने वाला था, तभी डेब उसके सामने आकर उसे ब्लाइंड स्पॉट में धकेल देती है। उसी समय कॉन्स्टेंस बाथरूम से निकलकर नेकलेस उसके ट्रे में रख देती है और गार्ड्स बाहर सिर्फ बातें कर रहे थे। वो वेटर प्लेट ले जा रहा था, लेकिन आधे रास्ते में वो एक और वेटर के साथ बातें करने लगता है। नेकलेस अपनी जगह तक पहुंचा नहीं था, तब नाइन बॉल बताती है वो वेटर टाइम पास कर रहा है। टेमी तुरंत उस तरफ भागती है। वेटर बस नेकलेस देखने ही वाला था, लेकिन टेमी उसे डांट कर अपना काम करने कहती है। वो प्लेट वॉश एरिया में लाता है जहां पहले से अनीता थी। वो उससे ट्रे ले लेती है और उस नेकलेस को अपने पास रख लेती है और सीधा बाथरूम में जाती है, जहां पहले से ही उन लोगों ने उसके टूल्स का इंतजाम कर रखा था। अनीता अपना काम शुरू करती है। वही डेफनी जब बिना नेकलेस के बाहर निकलती है, गार्ड्स को शौक लगता है। वो तुरंत बाथरूम में नेकलेस देखने भागते हैं। इधर अनीता अपना काम कर रही थी। गार्ड्स डेफनी से पूछताछ करते हैं, लेकिन उसे कुछ पता नहीं था। क्लाउड भी कहता है वो पूरा समय उसके साथ ही था।
वो गार्ड्स जाकर पूरा म्यूजियम लॉक करने कहते हैं। पहले तो वो नहीं मानते क्योंकि यहाँ सेलिब्रिटीज आए थे, लेकिन बात डेढ़ सौ मिलियन डॉलर की थी। फिर सभी लोगों को एक जगह भेजा जाता है। फिर गार्ड्स एक एक करके सबसे पहले पार्टी में काम कर रहे वर्कर्स को चेक करते हैं। नीचे सेलिब्रिटीज परेशान हो रहे थे, गार्ड उन्हें वहां से हिलने नहीं देते। वही ऊपर गार्ड्स नेकलेस चेक कर रहे थे। नाइन बॉल उन्हें बताती है बाहर पुलिस, कार्टर और बहुत सारे मीडिया भी पहुंच गई है। अंदर टैमी ने डेफनी पर नजर रखी थी। गार्ड अभी भी उससे पूछताछ कर रहे थे, लेकिन डेफनी को टेबल पर नेकलेस याद था, लेकिन जब वो बाथरूम की तरफ भागी तब उसका ध्यान किसी भी चीज पर नहीं था। दूसरी तरफ एक गार्ड वॉश एरिया में आया था। नाइन बॉल तुरंत अनीता को बताती है एक गार्ड वॉश एरिया में है। अनीता को अभी थोड़ा और समय चाहिए, लेकिन उनके पास समय बहुत कम है। वो गार्ड वहाँ सब कुछ चेक करने लगता है, तभी उसका ध्यान बाथरूम की तरफ जाता है। वो बाथरूम की तरफ बढ़ने ही वाला था, तभी डेब टैमी को उसका काम करने कहती है। टैमी तुरंत अपने पैर में छुपा नकली हार निकालकर पानी में डुबाकर चिल्लाती है। वो कहती है जब डेफनी बाथरूम की तरफ भाग रही थी तब वो पानी में गिर गया होगा। ये देखते ही वहाँ का गार्ड सभी को वापस बुला लेता है, वॉश एरिया के गार्ड को भी, और वो पकड़ाते पकड़ाते बचते हैं। सबको छोड़ दिया जाता है। फिर कॉन्स्टेंस भी जेंट्स बाथरूम से निकलती है, फिर अनीता के पास जाती है। अनीता नेकलेस के सभी टुकड़े कॉन्स्टेंस के जेब में रख देती है। फिर नाइन बॉल भी तैयार होकर पार्टी में आती है। इस तरफ डेफनी नकली हार पहने थी, वही कॉन्स्टेंस सबसे पहले टैमी को कुछ देती है, फिर डेब को देती है, फिर रोज के पास जाकर उसे ड्रिंक देते हुए उसे भी हार का एक पीस देती है और आखिर में नाइन बॉल को। दूसरी तरफ जब क्लाउड ड्रिंक लेने बार पर आता है, वहाँ डेब आती है, लेकिन वो उसे ठीक से देख नहीं पाता। डेब उससे टकराती है और सॉरी बोलकर वहां से चली जाती है। फिर हम देखते हैं नाइन बॉल के हाथ में डायमंड का ब्रेसलेट है। अनीता ने डायमंड की इयरिंग पहनी है, कॉन्स्टेंस ने डायमंड का ब्रेसलेट पहना है, टैमी ने इयरिंग पहनी है, रोज ने हार पहना है, डेब के हाथ में ब्रेसलेट है और लू ने हार पहना है और बड़ी आसानी से वो सब बाहर भी आ जाते हैं। फिर टूसन को वॉल्ट में लाया जाता है। मैनेजर उसे चेक करता है। पहले तो उसे यकीन ही नहीं होता, लेकिन फिर से चेक करने पर उसे समझ में आता है वो हार नकली है। फिर वॉल्ट में जॉन नाम का इंश्योरेंस इन्वेस्टिगेटर आता है। वो कहता है वो इंश्योरेंस फ्रॉड की तहकीकात और असली नेकलेस को ढूंढने आया है। वॉल्ट के मैनेजर से उसे पता चलता है वॉल्ट में आने के बाद उन्हें पता चला नेकलेस नकली है। फिर वो उन दोनों गार्ड से बात करता है, क्योंकि सिर्फ डेफनी के वॉशरूम जाने के समय ही नेकलेस उनके सामने नहीं था, वो लेडीज बाथरूम था, इसीलिए वो अंदर नहीं गए और उस बाथरूम से अंदर और बाहर जाने का सिर्फ एक ही रास्ता है। लेकिन उन्होंने बाथरूम की पाइपलाइन चेक नहीं की थी, लेकिन जॉन ने की है। वहाँ कुछ नहीं है। वो बोलता है जिसने भी नेकलेस चुराया है वो बहुत स्मार्ट है। फिर वो उस कंपनी में जाता है जो म्यूजियम की सिक्योरिटी देखती है। उसे बाथरूम के सामने डेब दिखाई देती है। साथ ही उसे समझ में आता है वहाँ एक ब्लाइंड स्पॉट है, लेकिन वो लोग अपनी गलती मानने के लिए तैयार ही नहीं थे कि उनसे सिक्योरिटी में चूक हो सकती है। वहाँ जॉन को वो वेटर भी दिखाई देता है जिसके ट्रे में उन्होंने नेकलेस रखा था, क्योंकि डेफनी के निकलने से पहले वही ब्लाइंड स्पॉट से गुजरा था। वो वेटर उससे बहुत माफी मांगता है और कहता है वो दोबारा ऐसा नहीं करेगा। फिर जॉन को समझ में आता है वो वीड की बात कर रहा है। दरअसल उस वेटर ने काम के दौरान वीड स्मोक की थी।
जॉन को समझ में आता है वेटर का कोई हाथ नहीं है। फिर वो डेफनी से बात करने जाता है, लेकिन डेफनी बताती है बाथरूम जाने के अलावा उसका ध्यान हर समय नेकलेस पर था। वो उससे क्लाउड के बारे में पूछता है, वो बताती है वो उसका डेट था। वो उसे डेब की फोटो दिखाती है, लेकिन डेफनी उसे जानती नहीं थी। तब जॉन उसे बताता है वो डेबी ओशन है, एक प्रोफेशनल चोर। उसका भाई डैनी ओशन उससे भी बड़ा चोर था। मतलब जॉन डेब को जानता है, लेकिन डेब हर समय कैमरास के सामने थी। उसे कुछ लोगों पर शक है, लेकिन सबसे ज्यादा डेब पर शक है। लेकिन वो डेब को सस्पेक्ट नहीं बना सकता क्योंकि वो हर समय कैमरास के सामने स्माइल कर रही थी। अगले सीन में सभी लू के घर में सेलिब्रेट कर रहे थे। तभी वहाँ डेफनी आती है, जिसे देखकर सब शॉक में थे। उसे लू और डेब ने बुलाया था। दरअसल तीन चार दिन पहले ही वो समझ गए थे वो जितना डेफनी को बेवकूफ समझते हैं वो उतनी नहीं है। वो शुरुआत से उन लोगों को नोटिस कर रही थी। उसने रोज को नोटिस किया, कॉन्स्टेंस को नेकलेस उतारने में उसने ही मदद की थी। जब टेमी ने नेकलेस लाकर दिया उसने टेमी को भी नोटिस किया और सबसे ज्यादा उसने डेब पर ध्यान दिया था क्योंकि वो हमेशा से उसके आसपास ही थी। अब उसे भी अपना शेयर चाहिए था। पकड़े जाने से अच्छा उन्हें आठ हिस्से करना ज्यादा ठीक लगता है। उसने जॉन से झूठ बोलकर उन लोगों को बचाया भी था। तब डेब जॉन को पहचान जाती है क्योंकि उसने दो बार उसके डैड को पकड़ा था और एक बार उसके भाई को। यह रोज डरने लगती है, उसे लगता है वो पकड़े जाएंगे, लेकिन डेब कहती है वो लोग प्राइम सस्पेक्ट नहीं है, लेकिन इस केस को खत्म करने किसी को तो पकड़े जाना होगा। तब डेब क्लाउड का नाम बताती है। तब डेफनी समझ जाती है क्लाउड डेब का एक्स बॉयफ्रेंड है। यहाँ हमें पता चलता है जब डेब क्लाउड से बार में टकराई थी उसने उसके जेब में नेकलेस का एक टुकड़ा डाल दिया था। फिर टेमी और डेब कुछ बूढ़ी औरतों को हायर करते हैं जो प्रोफेशनल चोर थी। फिर वो औरतें अलग अलग ज्वेलरी स्टोर में जाकर उन डायमंड्स को बेच देती है। वो बूढ़ी औरतें थी, वो सभी स्टोर कीपर्स को अलग अलग कहानी सुनाती है जिसे स्टोर कीपर आसानी से मान जाते हैं। फिर जॉन जाकर क्लाउड से मिलता है और उसे बताता है असली नेकलेस चुरा कर उसकी जगह नकली नेकलेस रख दिया गया और ज्यादा समय उसके हाथ डेफनी के गर्दन पर ही थे। लेकिन क्लाउड कहता है वो नेकलेस क्यों चुराएगा, लेकिन जॉन भी यही सोच रहा था क्लाउड नेकलेस क्यों चुराएगा क्योंकि उसके पास तो सब कुछ है। जॉन को इसकी वजह पता थी लेकिन वो क्लाउड को नहीं बताता। फिर कुछ देर बाद क्लाउड को डेफनी का कॉल आता है। फिर हम देखते हैं डेब जॉन से मिलने आई है। जॉन को पूरा यकीन है उसने ही नेकलेस चुराया है, लेकिन वो साबित नहीं कर सकता क्योंकि नेकलेस से वो हमेशा दूर थी। जॉन उससे नेकलेस मांगता है लेकिन डेब उसे नेकलेस का टेन परसेंट देने कहती है, साथ ही वो चोर का सबूत भी देगी। तब डेब उसे क्लाउड की फोटो दिखाती है। जॉन कहता है वो रिवेंज ले रही है, क्लाउड ने उसे फंसाया और वो क्लाउड को फंसा रही है, लेकिन कम से कम नेकलेस का एक पीस मिलने से वो इस केस को खत्म तो कर सकता है। लेकिन जॉन को पक्का सबूत चाहिए। डेब कहती है उस पर काम चल रहा है। फिर हम डेफनी और क्लाउड को साथ में देखते हैं। डेब उसे सेड्यूस करती है और उसे बेड से बांध देती है। फिर उसे दो मिनट रुकने बोलकर उसके क्लोजेट में जाकर जल्दी से वो सूट ढूंढती है जो उसने पार्टी में पहना था। उसके जेब में उसे नेकलेस का पीस मिल जाता है। वो तुरंत उसकी फोटो क्लिक करके डेब को सेंड करती है और डेब वो फोटो जॉन को भेजती है। अब जॉन के पास पक्का सबूत था क्लाउड ही चोर है।
अगले दिन सुबह जब क्लाउड जागता है, उसके घर के सामने पुलिस थी। फिर ऑफिसर उससे पूछताछ करता है क्योंकि पार्टी की रात वो हमेशा डेफनी के साथ था। और इतना ही नहीं, चार बूढ़ी औरतों ने जो एग्जिस्ट ही नहीं करती, उन्होंने उसकी कंपनी में एक बहुत बड़ा अमाउंट ट्रांसफर किया है। ऑफ कोर्स ये डेब ने किया था, लेकिन इससे अब क्लाउड का बचना लगभग नामुमकिन हो गया था। और इसी के साथ पुलिस और जॉन की इन्वेस्टिगेशन भी खत्म हो गई थी। फिर सभी अपनी जीत और क्लाउड के जेल जाने का सेलिब्रेट करती है। यह डेब पूछती है सब होने के बाद उनके पास 85 मिलियन डॉलर बचे हैं, फिर सभी को 16 मिलियन डॉलर कैसे मिलेंगे? तब लू कहती है उन्हें क्या लगता है उन्होंने बस एक नेकलेस चुराया। जब डेव बाथरूम में गई उसके बाद म्यूजियम को लॉकडाउन किया गया, किचन को चेक किया जा रहा था और सभी का ध्यान टू सेंट पर था। तब उन्होंने यूरोपियन स्टैचू पर लगे सारे असली नेकलेस चुरा लिए। दरअसल उन्होंने सिर्फ टू सेंट प्रिंट नहीं किए थे, बाकी बहुत सारी ज्वेलरी प्रिंट की। दूसरी तरफ लू येन के पास गई। येन बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है, वो ट्रॉली में उसे वहां लेकर आई। उन्होंने अमेज़न से सेल्फी स्टिक मंगवाई और कैमरा के सामने वहां का वीडियो प्ले करके लगा दिया। स्टैचू के ऊपर लाइट के लिए लोहे की फ्रेम लगी थी। येन उस फ्रेम पर लेजर से बचते हुए गया, फिर नीचे उतरकर उसने पुतलों पर से असली ज्वेलरी उतार कर एक पानी के टॉय की मदद से लू के पास भेज दिया और लू ने उसे नकली ज्वेलरी भेजी। इस बीच वहां गार्ड भी आए, लेकिन डेब ने उन्हें बाहर ही रोके रखा। येन ने सारे पुतलों पर नकली ज्वेलरी पहना दी। जब तक सिक्योरिटी अंदर आई वो अपना काम करके जा चुके थे और किसी को कोई शक भी नहीं हुआ। फिर लू जल्दी से अपने कैटरर की ट्रॉली लेकर निकलती है, जिसमें अनीता भी उसकी मदद करती है। फिर वो वैन में आसानी से निकल जाती है। अब उनके पास इतनी सारी ज्वेलरी थी जिससे हर एक के हिस्से में 38 मिलियन डॉलर आते हैं, जिसे देखकर सभी बहुत ज्यादा खुश और शौक थे। आखिर में हम देखते हैं अनीता एक लड़के के साथ डेट कर रही है। रोज ने खुद का स्टोर खोला है। टेमी शायद सच में रिटायर हो चुकी है। नाइन बॉल ने खुद का एक क्लब खोला है। कॉन्स्टेंस यूट्यूबर बनकर व्लॉग बना रही है। डेफनी डायरेक्टर बन चुकी है और खुद की ही फिल्म बना रही है। लू का जैसा सपना था उसने बाइक ले ली और वर्ल्ड टूर पर निकल चुकी है। और डेब डैनी की कब्र पर जाती है और ड्रिंक लेते हुए कहती है ये काम उसे जरूर पसंद आता। और इसी के साथ ये मूवी भी यही खत्म होती है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये मूवी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और आपने Ocean Trilogy नहीं देखी तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दिया है, वो भी तीनों हाइस्ट मूवी है, आप उसे जाकर जरूर देखें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.